दोस्तों, आज हम आपको पेन कलम के इतिहास के बारे में बताने जा रहे हैं। चलिए अब हम इस आर्टिकल के माध्यम से पेन कलम के इतिहास को पढ़ेंगे। दुनिया में पेन कलम का इतिहास काफी पुराना माना जाता है। प्राचीन समय के लोग गुफाओं में रहते थे। वे चित्रकारी करने एवं लिखने के लिए नुकीले पत्थरों का उपयोग किया करते थे। आज हम उनके द्वारा बनाए गए चित्रों को देखते हैं तो हमें उनके जीवन के बारे में पता चलता है। नुकीले पत्थरों के द्वारा लिखने की शुरुआत हुई थी। ऐसा कहा जाता है कि प्राचीन समय के लोगों को चित्र बनाने में बहुत रुचि थी। वे दीवारों पर नुकीले पत्थरों के माध्यम से चित्र बनाया करते थे। दोस्तों, आज हमको प्राचीन समय का इतिहास चित्रों के माध्यम से पता चलता है। पहले पेन का निर्माण इराक के लोगों ने किया था। इराक से ही पेन से लिखने की शुरुआत हुई थी। जब कागज़ नहीं था तब मोम के पटल पर नुकीली धातु से लिखा जाता था। छह हजार वर्ष पहले मिस्र के लोगों ने पेपर की खोज की थी। यह कहा जाता है कि पहले ये बुनी हुई चटाई की तरह ही था, फिर इसे कूट कूट कर पतले पेपर का रूप दिया गया था। दोस्तों, मिस्र के लोगों ने रीड कलम का निर्माण किया था। कई वर्षों तक रीड कलम से लिखने का काम किया जाता रहा है। इसके बाद मिस्र के ही लोगों ने फाउंटेन पेन का निर्माण किया और सभी फाउंटेन पेन से लिखने लगे थे। भारत में पेन की शुरुआत 5000 वर्ष पहले हुई थी। तेरह सौ ईस्वी पूर्व रोमनों ने एक धातु का कलम बनाया था। पेन में बहुत ताकत होती है। पेन के माध्यम से हम अपने विचार कई सारे लोगों तक पहुँचा सकते हैं। प्राचीन समय में हड्डियों के माध्यम से भी लिखने का काम किया जाता था। दोस्तों, कलम के बिना शिक्षा अधूरी थी। शिक्षा के क्षेत्र को दिन प्रतिदिन सफलता प्राप्त हुई है। शिक्षा के क्षेत्र को सफल बनाने में सबसे बड़ा योगदान कलम का है। आज हर क्षेत्र में पेन बहुत उपयोगी है। पेन के बिना कोई भी काम आसान नहीं है। जब हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था तब कई महान लोगों ने कलम से लोगों को जागरूक किया था।
दोस्तों, अंग्रेज़ों का विरोध करने के लिए पेन का सहारा लिया गया था। कई स्वतंत्रता सेनानी पेन के माध्यम से अंग्रेज़ों के विरुद्ध लेख लिखते थे और इन लेखों को पढ़कर भारत के लोगों के अंदर देश हित की भावना जागी थी। कलम से ही मनुष्य को ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो दोस्तों, ये थी कलम की कहानी।